नमस्कार दोस्तों, हम गले में तकलीफ होने पर अक्सर घरेलू उपायों का इस्तेमाल करते हैं। इन घरेलू उपायों में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध गरारे करना होता है। गले में दर्द हो या फिर खराश हो, सबसे पहले हमारे मन में गरारे करने का ही ख्याल आता है और कोई भी आपको सलाह भी देता है तो तुरंत यही कहता है कि गरारे कर लो, आपको इससे राहत मिल जाएगी। ये घरेलू नुस्खा हमेशा काम आने वाला होता है। ऐसे में गरारे के फ़ायदों को समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम आपको बता दें कि गरारे के लिए पानी अनेक चीज़ों के माध्यम से बनाया जा सकता है। तो आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से इन्हीं चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं कि आपको कौन-कौन सी चीज़ें मिलानी है पानी में, जिससे कि गरारे करेंगे तो आपका गला जो होगा वो बेहतर होगा और उससे साउंड भी अच्छा आएगा। गरारे के पानी के प्रकार को सबसे पहले समझ लेते हैं, यानी कि टाइप्स ऑफ गार्लिंग वाटर, ये समझना ज़रूरी है। फिर आगे बढ़ेंगे, आपको बताते जाएंगे कि कौन-कौन से पानी को इस्तेमाल करना है। वैसे तो गरारे के पानी को तैयार करने के लिए अधिकतर घरों में नमक का प्रयोग किया जाता है और ये फ़ायदेमंद होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि नमक के अलावा भी हमारी रसोई में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल करके आप पानी तैयार कर सकते हैं। जैसे कि लौंग के पानी से गरारे कीजिए, इसके क्या फ़ायदे हैं आइए अभी ये समझ लेते हैं। आप देख रहे हैं Jeevan Raksha चैनल। आपको हम बता दें कि लौंग के अंदर ऐसे गुण पाए जाते हैं जो मुंह के कीटाणु को मारने का कार्य करते हैं, साथ ही साथ ये गले की सूजन को भी कम कर देते हैं। ऐसे में आप एक गिलास पानी में 2 से 3 लौंग डाल लीजिए और उसे उबाल दीजिए। इसके बाद इस मिश्रण से गरारे कीजिए। ऐसा करने से गले की सूजन और गले में जमा हुआ कफ दोनों जो होगा वो बाहर हो जाएगा। दूसरा है, अदरक के पानी से आपको गरारे करने चाहिए। अदरक के अंदर गले की अनेक समस्याओं को कम करने के गुण होते हैं। जहां अदरक की चाय बेचैनी को शांत करती है, वहीं पर अदरक का रस गले में खराश को दूर करता है। ऐसे में आप एक गिलास पानी को उबाल लीजिए और उसमें अदरक का पाउडर मिला लीजिए। इस बने हुए मिश्रण से आपको गरारा करना है। आपको बता दें कि अगर आप कच्चा अदरक का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो पानी में थोड़ा सा अदरक काटिए और इस मिश्रण को अच्छे से उबाल लीजिए और छान करके इसमें शहद मिलाइए। शहद मिलाइएगा जब पानी ठंडा हो जाएगा तब, या फिर आप लाल मिर्च डाल करके भी गरारे कर सकते हैं अगर बर्दाश्त कर लेते हैं तो, तो ये आपके लिए बेहतर हो जाएगा। तीसरी जो कमाल की औषधि है वो है सेब का सिरका। जी हाँ, सेब के सिरके के पानी से गरारे करना बेहतर होता है। सेब के सिरके के अंदर गले की सूजन कम करने वाले गुण पाए जाते हैं, वहीं ये मुंह के कीटाणुओं को मारने का कार्य भी कर देता है। ऐसे में आप गले की कोई भी समस्या अगर झेल रहे हैं, परेशान हो गए हैं, तो सेब के सिरके का पानी तैयार कर लीजिए। इसके लिए आपको आधे गिलास पानी की ज़रूरत होगी और 2 चम्मच सेब के सिरके की। इन दोनों को आपस में मिलाइएगा। फिर इसके बाद इस पानी को आपको गर्म करके गरारे करना होगा। ध्यान रखिएगा, उबालिएगा मत, गर्म कीजिए और इसके बाद वो आपको यानी कि गुनगुना करके ही गरारे करना स्टार्ट कर देना है, बहुत उबालने की ज़रूरत नहीं है इसको, इस बात को ध्यान में रखिएगा। चौथी जो कमाल की औषधि है वो है लाल मिर्च का पानी। जी हाँ, आपको बता दें कि लाल मिर्च के पानी से गरारे करने से गले की कई सारी परेशानियों का हल हो जाता है। ऐसे में आप एक गिलास पानी को उबाल लीजिए और उसमें लाल मिर्च पाउडर डाल करके मिलाइए। इसके बाद बने हुए मिश्रण से गरारे कीजिए। इस बात का ध्यान रखिए कि शुरुआत में गले में थोड़ी सी आपको जलन महसूस होगी, लेकिन गरारे करने से गला एकदम आपका बिल्कुल ही साफ हो जाएगा। पांचवी जो कमाल की औषधि है वो है हल्दी का पानी। हल्दी के अंदर सूजन कम करने वाले गुण होते हैं और मुंह के कीटाणु मारने के गुण भी पाए जाते हैं। तो ऐसे में हल्दी के पानी से गरारे करने से गले को बहुत फ़ायदा मिल सकता है। इसके लिए आपको एक गिलास पानी लेना है और उसे हल्का गर्म करना है और उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला लेनी है और इसमें हल्का सा नमक डाल लीजिएगा और इससे गरारे कीजिएगा, बेस्ट रिजल्ट मिलेगा और ये हर घर में आसानी से मिल भी जाएगा। इसके अलावा नमक के पानी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हर घर में गरारे करने के लिए नमक के पानी का इस्तेमाल किया भी जाता है। चूँकि नमक के अंदर बैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो कि मुंह में मौजूद कीटाणुओं को मार देते हैं। साथ ही साथ ये गले के दर्द सूजन को भी कम कर देते हैं। जी हाँ, एंटीबैक्टीरियल गुण इसमें होता है, सॉरी हमसे बैक्टीरियल निकल गया, लेकिन एंटीबैक्टीरियल गुण होता है। तो ऐसे में आप एक गिलास पानी को क्या कीजिएगा, गर्म कर लीजिएगा, उसमें नमक डाल लीजिएगा और फिर जो मिश्रण तैयार होगा उससे गरारे कीजिएगा, आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा गरारे से आपको क्या-क्या लाभ मिलेगा ये भी समझ लीजिए। हम आपको बता दें कि बैक्टीरियल संक्रमण या फिर वायरल इन्फेक्शन से Tonsil की संभावना बढ़ जाती है। तो ऐसे में जब आप गरारे करते हैं तो Tonsil की जो समस्या है वो आपको नहीं होगी। इसके अलावा गरारे करने से मसूड़ों की सूजन कम हो जाएगी, साथ ही साथ ये मुंह में लगने वाली चोट को भी बहुत जल्दी ठीक कर देगा। कुछ लोगों को बैक्टीरिया के कारण मसूड़ों से ब्लड आने की समस्या होती है, तो ऐसे में गरारे करने से न केवल बैक्टीरिया निकल जाएंगे बल्कि मसूड़ों से ब्लड आना भी बंद हो जाएगा। जो लोग सूखी खांसी से परेशान हैं वो गरारे करें, इसके जरिए इन परेशानियों को वो दूर कर सकेंगे। अगर नियमित रूप से गरारे किया जाए तो दांतों में कीड़े लगने की संभावना जो होती है वो कम हो जाती है। गरारे करने से मुंह और दांतों के बीच जो खाना फंसा हुआ होता है वो आसानी से निकल जाता है और दांत सड़ने से बच जाते हैं। गले में मौजूद बैक्टीरिया द्वारा बनाए जाने वाला एसिड गरारे करने से दूर हो जाता है। जो लोग सर्दी और फ्लू से परेशान होने के चलते खराश के शिकार हो जाते हैं उन लोगों को बता देते हैं कि गरारे कीजिए, आपको तुरंत खराश से राहत मिल जाएगी। गरारे करने से नाक में जमा हुआ बलगम और सांस की नली भी साफ हो जाती है। आपने देखा होगा कि गले में सूजन आने के पीछे कभी-कभी एलर्जी भी कारण हो जाता है, तो ऐसे में गरारे करने से इस एलर्जी को दूर किया जा सकता है। जो लोग रोज़ गरारे करते हैं उनमें ऊपरी श्वसन तंत्र संक्रमण का खतरा कम हो जाता है। इसके अलावा कुछ बातों का और हमें ध्यान रखना चाहिए। जब भी गरारे कीजिए तो मिश्रण को कम से कम 30 सेकेंड तक अपने मुंह में ज़रूर रखिए। अगर आपको नमक के पानी से गरारे करने में दिक्कत महसूस हो रही है तो आप सादे पानी से भी गरारे कर सकते हैं गुनगुना करके। अगर आप नमक के पानी से गरारे नहीं कर पा रहे हैं, कई लोगों को उल्टी होने लगती है, तो उसमें थोड़ा सा नींबू और शहद मिला सकते हैं। ऐसा करने से गला साफ हो जाएगा। गरारे वाला मिश्रण गले तक ही रोकना चाहिए, इसे पेट में नहीं जाने देना चाहिए, ये ध्यान रखना चाहिए। गले को सीधे रख करके गरारे किए जाना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इसके दौरान गले को थोड़ा सा झुका लीजिए। ध्यान रखिए कि कुछ माउथ वॉश में अल्कोहल पाया जाता है, ऐसे में जो ऐसे माउथ वॉश होते हैं उनसे बचना चाहिए। नमक के पानी के गरारे करने के लिए आप पानी में नमक को अच्छे से मिलने ज़रूर दीजिए, गलने ज़रूर दीजिए, नहीं तो छिलन पैदा हो सकती है। गरारे करने से गला स्वस्थ और साफ रहता है, लेकिन कभी-कभी समस्या कुछ और हो सकती है जो गरारे से ठीक नहीं होती है। अगर ऐसा कुछ महसूस होता है, यानी कि आपका दर्द गले का बना हुआ है, तो आपको उस स्थिति में तुरंत डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए, क्योंकि जब आप गरारे कर चुके हैं, आपको राहत नहीं मिल रही है, तो समस्या कुछ और है और वो डॉक्टर के पास जा कर के आपको आसानी से पता चलेगा। उसके बाद रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो उम्मीद है कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए, वीडियो को अंत तक देखा आपने, इसलिए दिल से धन्यवाद।